बश्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमाई चैनल टेक्यास विल पे दोस्तों ये वीडियो से हेल्प के लिए बनाई जारी है जो कि यूपी के मजदूर जो अन्य राज्यों फसे हुए उनकी सहायता के लिए वीडियो बनाई जारी कि वो किस तरह अपने वतन में वाप पर जा सके तो इस वीडियो में मैंने वही डिटेल डिटेल डिस्क्राइब किया कि किस तरह वह रेजिस्ट्रेशन पॉसेस को फिल करते तो अगर आप नए हो हमाई चैनल पे तो सब्सक्राइब कर दे और अपने फ्रेंड्स को सेर करे जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों को यह वीडियो पहुचे तो वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें क्रॉम ब्रावजर में जाके जन सुनवाई.up.nic.in की वेबसाइट पर जाना है कि यहाँ पर हमें डेक्स्टॉप मॉड ओपन कर लेना है के यहाँ पर यहां पे इपस्ट क आवेजन नेहें है तू खिलिक करें उसे करके आओ षखे देंगे तू यहां पर पर जाना है तो हमें दो नमबर के औप्सन पर क्लिक करना है थी यहां पे हमें अपना मोबाइल नंबर अंकित करके और यह capture ऐंक capture डालके एक ओडिपी बेज़े पर किलिक करना है तो मैं अपना मोबाइल नंबर एंटर कर दा करना है हमें यहां लगब पाच से शे सेकेंड में और टीपी आ जाएगा उसे और टीपी को एंटर करना है कि अटीपी है एंटर करने के बाद हमको एक फॉर्म फॉर्म को लेगा उसे फिलब करना है तो सबसे पहले मैं आपको सारी सारी डीटेल स्टेप बाई स्टेप बताऊगा तो आप इसकिप ना करें और पूरा वीडियो देखें तो यहां पर आमें प्रावासी तो प्रावासी पर स्लेक करके हम हमारा नाम डालेंगे तो सिंग औरो नाम डाल दिया आयू डालनी है हमारी है प्र यहां पर हमें अपना जेंडर स्टेप करना है पुरूस पिर मुबाइल नंबर इमेल धाना है ने तो निर लाना इडिन्टी गार्ड में हम आधार कार्ड को स्लेक करेंगे फिर आधार कार्ड नंबर डालेंगे पिर यहां पर में सत्यापन के उद्देश से अपने आधार कार्ड नंबर का उप्वक करने की समय देता उसे स्लेक करेंगे की फीर हमें किया आप अपने प्रेयर के साथ यत्रा कर रहे हैं तो अगर हम प्रेयर के साथ है तो तो इस पर यस करना है अगर नहीं है तो ना इससे को का नहीं हिए और जितने डिल्च हैं clair तो मेरी गिंती हो चुकि है तो यहां पर बाकी दूसरों का नाम लिख देता हूं जैसी कि मेरी वाइफ कि सिंग कि एज उनकी डाल देनी है 23 सुरी 22 और उनके साथ क्यारी लेसंस ही पर तो वाइफ का है तो वाइफ लिख देंगे याप फिर अपने पुत्र का नाम अगर आपके पुत्र है तो पुत्र का नाम लिख देना है कि पिरियों सिंग उसके आई डाल देनी है और उसके रिलेसंशिप क्या है वो डाल देना है और अगर फुत्र हो दूसरा जितने मेंबर्स उन सब का नाम लाइन से डालना है और उनकी रिलेसंशिप डालना है अगर उसके डाल देनी है और इलेसंशिप डाल देना है फिर हम नेक्स्ट अप्शन पहेंगे मौड ऑफ ट्रावेल मतलब किस तरह यात्रा करें तो हमारी अगर खुद के वहिकल होगे तो उससे स्वय का स्वय का वहिकल पर क्लिक करना अगर हमें गॉर्मेंट के द्वारा स्वय का वहिकल से जाना है तो दो नंबर के अप्शन पर क्लिक करना है फिर हम हमें किसी को सर्दी खासी है बुखार जैसे लक्षन हो तो उस पर हां करना है अगर नहीं हो तो नहीं करना है अब हमें अपने राज्ये का अपने करण जहां पर हम है उस जगह का एड्रेस जाल पूरा एड्रेस डाल देते हैं जो आपके आधार कार्ड में हो उसे डाल देना है पिर हमें हम किदर जाना जाते हैं वहां का में एड्रेस फिल करना है तो हम ग्रामीन है तो ग्रामिंड ग्रामिंड में चुछ करेंगा अगर अरबन में जाना शिय्त करेंगे ज़ना चुछ क्धा हाओ इन आर चौन पूर जनपद हमारा शौनपूर चौनपद हमारा यहां से हम से चले कर लें गया हम यूपी कोओं से ょंपता से倪KY तो मैं यहां पे अपना फिर वहां का तवसील तवसील से लेकर ना है प्राइड लोड हो रही है वेबसाइड में तवसील के पाद हमारा ब्लॉक कुन सा है उसे से लेकर ना है है पर ब्लॉक के बाद हमारे ग्राम 500 55 का डलना है तो जैसे कि हमारा ब्लेज है उसे यहां पर चूस करके डाल देना है फिर हमें हमारे गाओ का नाम इधर अपसन में दिया होगा उस पर से लेकर करके डाल देना है फिर हमारे गाओ के एड्रेस का पूरा पूरा एड्रेस डालना है गाओ के उसका आ ये न चानु में कोई भी वैक्टी जूरई रह रहें उनकानाम और उनके lei ख्षान्ठी श्यूलिय कि अपने डादा का दाल सकते दाधी का जो जिन पास contact number भी हो तो और उनका contact number डाल देंगे और और हमें यह तीनों declaration पर क्लिक कर देना है कि मुझे जानकारी है कि जब मैं उत्तर परदिस पोचुगा तो मुझे आवश्य कोरंटाइन में रहना पड़ेगा फिर मैंने अपने शहर और जनपत के किशी containment zone में पिछले दो माँ शेय निवास नहीं किया और मैं गोशना करता हूँ कि मेरे द्वारा प्रदान की गई जानकारी साटी के और मैंने ग्यान का सरशेष यदि मेरे द्वारा दी गई कोई जानकारी गलत पाई जाती है तो मेरे विरिद महामारी अधिनियम अथ्वा आपद्दा प्रबदन अधिनियम के अंतरगत कारिवाई की जाएगी और यह पूरा फॉर्म फिल होने जाने बाद हमें एक बार वापीस से चेक कर लेना और फिर हमें संदब सुरश्ची ग्रीन वाले ओप्शन पे क्लिक करके सब्मिट कर देना फिर उसके बाद हमें एक गौर्मेंट यूपी गौर्मेंट के तरब से एक मैसेज आएगा कि आपकी रेजिस्ट्रेशन सब्मिट हो चुकी है आप यह ना सुचे कि आप आपके आपकी इस रेजिस्ट्रेशन के बाद आप तुरंत आपको गाड़ी या यूपी सरकार बुलाना चाहिए उसकी फूल डिटेल आपको मैसेज द्वारा प्रवाइट कराई जाएगी अगर ट्रेन द्वारा होगा तो आपको ट्रेन की टिकट मैसेज पे आएगा इसलिए अगर वीडियो इसलिए अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें और ल के लिए शेयर करें जिससे हो जल्दी अपने घर बहुत सब्सक्राइब दन्यवाद